शुकरवार को चमबा में राश्ट्री अक्षे रोग उन्मूलन कारेक्रम को लेकर समीक्षा बैठक आयोजित की गई इस बैठक की अध्यक्षता मुख्य चिकित्सा अधिकारी चमबा डॉक्टर राजेश गुलेरी ने की इस बैठक में प्रतियक ब्लोक में टीबी के मामलों का जल्द पता लगाने पर जोर दिया गया स्वास्थेवं परिवार कल्यान विभाग चमबा द्वारा शुकरवार को मुख्य चिकित्सा अधिकारी कारेले चमबा के सभागार में राश्ट्रियक शेरोग उनमूलन कारेकरम की विशेश मासिक समिक्षा बैठक आयोजित की गई इस बैठक की अध्यक्षता मुख्य चिकित्सा अधिकारी चमबा डॉक्टर राजेश गुलेरी न की बैठक में जिला स्वास्थे अधिकारी डॉक्टर जालम सिंग, जिला टीबी अधिकारी डॉक्टर हरित पुरी के साथ खंड चिकित्सा अधिकारी और अन्य चिकित्सकों के अलावा एंटी ईपी करमचारियों ने हिस्सा लिया बैठक में मुख्य चिकित्सा अधिकारी ने जिले में हर टीबी रोगी के परिणाम में सुधार के लिए टीबी केस अधिसूचना और अन्य संकेतकों पर समिक्षा की बैठक के बारे में जानकारी देते हुए जिला टीबी अधिकारी डॉक्टर हरित्पूरी ने कहा कि इस बैठक में प्रती एक ब्लॉक में टीबी के मामलों का जल्द पता लगाने पर जोड दिया गया उन्होंने कहा कि इसके अलावा बैठक में टीबी रोग्यों के उपचार की निगरानी करने और समय पर जिले में सभी टीबी रोग्यों को निश्चे पोशन योजना के तहत भुगतान किये जाने जैसे विश्यों पर भी चर्चा की गई आज यहां जिला चंबा में सीमो कारियाले के सभागार में राष्टे शेरों उन्मुलन कारिकरम टीबी प्रोग्राम जो होता है उसकी विशेश मासिक समशा मैंटक का अयूजन किया गया था जिसमें पूरे जिला के जो हमारे हल्थ ब्लॉक्स होते हैं वहां से बीमो जो थे उन्होंने भाग लिया इसके अलावा हमारे जो एंटीपी का स्टाफ है जिसमें स्टीएस और स्टीएलेस और इसके अलावा एल्टीज जो थे हैं लैब टेक्निशन उन्होंने भी इस बैटक में हमने जो डीवी रोगियों के इलाज के सुधार के परिनाम में बहतर जो भी सुविदाएं हो सकती है उसके बारे में चर्चा की और टीवी केस अधी सूचना जो हमारे एक्सपेक्टिट टार्गेट जो होना चाहिए जिला का उसके अधार पे सभी खंडों को बताय कि उसके अधार पे अपना काम करें और जो भी टीवी के केस अधी सूचित हो रहे हैं उन्हें पूरा जो भी है टाइमली उनका इलाज और उन पे पूरी निगरानी रखी जाए तिल देर जब तक उनका जो है इलाज पूरा नहीं हो जाता इस सिटी चैनल के लिए चंबा से पुनीत मलहोत्रा की रिपोर्ट